हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ दन्यू इंडिया इंसरेंस कंपनी लिम्टेंड में आयो ही इस्पेसल वेकेंसी के बारे में जो कि CACMA CS तीनों ही लोग अपलाई कर सकते हैं यहां पे MBA Finance, M.com क्वालिफाइड लोग भी अपलाई कर सकते हैं तो आया इसके बारे में आपके पूरी जानकरी दे जता हूँ कि इसको अपलाई कैसे करना है और इसकी eligibility criteria क्या है तो आपर देख सकते हैं तोटल नमर वेकेंसी के बारे में बात की गई है जो टोटल वेकेंसी है वो 312 है कंपनी सेक्रेटरी की दो लीगल 30, Finance Accounts 35, Journalist की 245 यह टो क्या है तो यहां पर important data आप देख सकते हैं 10 December से 26 December तक यह online apply की जा सकती है और यहां पर आपको apply करना है 26 के बाद यहां पर application submit नहीं होगा तो उससे पहले आपको apply कर लेना है जो online examination होगा आपको phase 1 का वो 30 January 2019 को tentative बता दिया गया है और phase 2 का जो होगा वो 2nd March 2019 को होगा phase 2 में उन्हीं लोग को exam देने को मिलेगा जो phase 1 में qualify करेंगे तो इसके यहां पर देख सकते हैं qualification की बात की गई है उससे पहले salary की बात की गई है तो आईए salary के बारे में बता देता हूं यहां पर जो basic पर इस officer grade पर 32,795 है इसके उपर आपको HRA DA यह सारे मिला के total यहां पर जो आपको salary मिलेगी वो 51,000 per month मिलेगी यह metro quality center में है जो आपको मिलेगा बाकि आपको जो भी benefits होते हैं अधर वो भी इनके साथ मिलेंगे फिर 5th में आप देख सकते हैं educational qualification की बात की गई है और यहां प को आपके पास यह qualification है तो ही आप apply कर सकते हैं तो आईए देख लेते हैं क्या है journalist के लिए आप देख सकते है minimum qualification जो है वो post graduate और graduate किसी भी discipline में मांगा गया है और जो है आपका percentage वो 60% marks होना चाहिए S3, S3, NPWD के लिए 5% का relaxation है यहां पर आईए उसको बता जेता हूँ मैं यहां पर company secretary है यहां पर देख सकते हैं ACS, FCS और from ICS यहां मतलब जो member हैं वो ही apply कर सकते हैं और plus आपके पास graduation होना चाहिए CS degree के साथ इसी तरह legal के लिए है graduate plus post graduate in law with 60% और 5% यहां भी relaxation है SCST के लिए इसी तरह finance account post के लिए chartered accountant and graduation है यहां पर CA के साथ आपका graduation की degree होने चाहिए और आपका graduation में 60% होना चाहिए same CMA के लिए भी CMA plus graduation with 60% marks and MBA finance with 60% marks, mcom with 60% marks तो finance के लिए CA, CMA, MBA finance, mcom यह 60% के साथ होने चाहिए और 5% का relaxation है SCST and PWD के लिए जैसा कि मैंने बताया पहले ही 1 December 2018 तक यह certificate आपके पास होने चाहिए अगर आप अभी final year में हैं तो आप apply नहीं कर सकते हैं फिर next आईए बात करते हैं यहां पर E point में जो बताया गया है उससे फ़ले उपर देख सकते हैं 59.99 आपका 60% नहीं माना जाएगा आपका 60% है उससे उपर है तो ही आप apply किजिए यहां बताया गया है जो 21 year minimum और 30 year maximum accept relaxation जो आपको यहां पर बताया गया है SCST के लिए 5 OBC के लिए 3 and PWD और others जो हैं उनके लिए बताया गया है कि selection process कैसे होगा तो selection process तीन phase में आपका होगा phase 1 है preliminary examination जो 100 marks का होगा जिसमें 3 section divided हैं तो आइए मैं बताता हूं कौन से है section तो यहां पर देख सकते है Advertision में ही बताया गया है कि जो आपका first paper होगा वह English language reasoning ability और quantitative aptitude जो objective type की questions पूछे जाएंगे और यहां पर आपको total एक घंटे का time मिलेगा और 100 marks की questions मिलेंगे यहां पर जो first phase में qualify करेंगे उनको second यानि pre के बाद mains में आपको exam देने का मौका मिलेगा तो वह मौका किन को मिलेगा जितनी भी vacancy है जैसे कि 312 total vacancy है multiplied by 15 times इतने लोग को short list किया जाएगा first round में फिर mains के लिए उनको exam के लिए बुलाया जाएगा फिर second phase में जो main exam होगा यहां पर आपके 200 marks के paper होंगे जो की plus 30% description marks होंगे इसमें आपके English की language test check किया जाएगा तो यहां पर दो भागों में बाट दिया गया है पहला है for journalist for specialist तो for journalist के लिए four देख सकते हैं चार serial नमर में बताया गया है reasoning, English, general awareness, quantitatively, aptitude जो 50-50 marks के 200 के होंगे और 120 मिनट का आपके यहां पर time मिलेगा मतलब 2 गंड़े, अब यहां specialist के लिए point number four तक same है, यहां पर 10-10 नमर घटा के 40-40 marks कर दिया गया है और एक 5th point ला दिया गया specialist stream मतलब आप finance के हैं, law के हैं और company secretary है तो उस एक related course से related आपके 40 marks के question आएगे यहां भी total में आप देख सकते हैं, 200 questions होंगे 200 marks के और 120 मिनट मिलेंगे और यहां पर descriptive test होगा, आपका 30 minutes का होगा 30 marks के लिए जिसमें आपका later writing 10 marks का होगा और essay writing 20 marks का होगा जहां पर आपको English की knowledge, writing skills check की जाएगी हाई आपको बता देता हूं कि negative marking भी है, जो negative marking है one fourth आपका है, अगर आप एक गलत question करेंगा तो आपका one fourth marks कटेगा, फिर third phase जो है वो interview है, आपका first clear करने बाद second clear करना है उसके बाद आपको interview में जाना है, जो interview में होगा वो ratio यहां पर 20 to 80, 20 का बताएगा है, मतलब return का आपका 80% marks count किया जाएगा और 20% आपका interview का होगा, so total 100 मिला के short listing की जाएगी, फिर final stage में आपको selection करके आपको call letter भेज दिया जाएगा, यहां पर एक important point है, a waiting list of candidates not exceeding 50% of the number of vacancy may also be prepared, यहां पर एक waiting list बनाई जाएगी, जो की 312 है, तो उसका 50% मतलब लोगों को waiting list में डाला जाएगा, अगर किसी ने accept नहीं किया, तो उस list के हिसाब से उनको call letter भेज जाएगा, कौन कौन से documents हैं, जो आपको लेके interview में जाना है, फिर यहां पर आई यह बात करते हैं, application fees की, यहां पर देख सकते हैं, application fees की बात की गई जो non-refundable है, आपका CST PWD के लिए 100 rupees, only intervention charges है, और other than इसके जो भी हैं, उनका 600 application fees, including आपका intervention charges, फिर यहां पर बात की गई है, examination center की, तो examination center आपका हर state में है, यहां पर, आपकी जहां भी है, वहां पर दे सकते हैं, और आप किसी और state में जाके देना चाहते हैं, तो वहां पर भी दे सकते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, phase 1 का tentative है, वो examination center बता गया है, फिर examination phase 2 tentative, तो जो phase 2 है, वो काफी limited cities में है, और phase 1 सारे city में almost है यहां पर यह बात किया गया है फिर यहां पर बता गया है कि आपको apply कैसे करना है तो apply करने के तीन process है application में registration करना होगा आपको पहले उसके बाद fees payment करनी है फिर document scan and upload करके submit कर देना सारी information फिल्ट करके payment office की बात की गई है तो payment office आपकी जो है वो online की जाएगी debit card और visa internet जैसे भी आप करना चाहें online पे कर सकते हैं तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को share करिये और information दीजिए अगर वो job में नहीं है या job में इंट्रेस्टेंड है गवर्मेंट पीर स्वे में job करना चाहते हैं तो इस vacancy के लिए वह eligible है तो apply करें और आपको जो भी जानकार चाहिए direct link आपको मिल जाएगा apply करने का advertisement मिल करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जुड़ने के लिए बोलें ताके finance accounts से लेट जॉप का update यहाँ पास सके हैं